बिहार की सियासत से जुड़ी सबसे बड़ी खबर, जी हां आप सही सुन रहे हैं, बिहार की सियासत से जुड़ी एक बड़ी खबर नहीं बल्कि सबसे बड़ी खबर और पिछले कई महीनों के दरमियान की सबसे बड़ी खबर, और यूं कहें कि बिहार के साथ साथ देश की सियासत को लेकर सबसे बड़ी खबर तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, यानी बढ़ा चढ़ाकर कही गई बात नहीं होगी। आपको बता दें कि जातीय जनगणना मसले को लेकर बिहार की सियासत लगातार उबल रही थी, लेकिन जब से बिहार की दस सियासी पार्टियों का प्रतिनिधिमंडल प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात करने पहुंचा था तो कहीं ना कहीं इस बात को लेकर संभावना व्यक्त की जा रही थी कि हो सकता है कि बीजेपी जातीय जनगणना करवा दे। लेकिन अब एक बार बड़ी खबर यह है कि बीजेपी ने फिर साफ तौर पर इंकार कर दिया है और कहा है कि दो हज़ार इक्कीस की जो जनगणना होगी उसमें जाति की जनगणना नहीं होगी, यह संभव ही नहीं है क्योंकि अब काफी लेट हो चुका है, कोरोना की वजह से भी प्रक्रिया में लेट हुई है। बाकायदा जातीय जनगणना जो जनगणना करवाई जाती है चार साल पहले से उसका प्रोसेस तैयार होता है और दो हज़ार उन्नीस के अगस्त सितंबर में ही सब कुछ फाइनल हो चुका था, इसलिए अब संभव ही नहीं है। बाकायदा सुप्रीम कोर्ट में बीजेपी ने यह भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट को इसमें दखल नहीं देना चाहिए, अगर सुप्रीम कोर्ट ऐसा करती है तो सरकार के अधिकार में कहीं ना कहीं अतिक्रमण होगा। और बीजेपी साफ तौर पे सुप्रीम कोर्ट में भी ने कहा, बीजेपी ने कहा है कि बीजेपी जातीय जनगणना कराने के पक्ष में नहीं है। तो अब साफ है कि इससे बिहार की सियासत के साथ साथ देश की सियासत में उबाल होगा। आपको याद होगा कि किस तरीके से जातीय जनगणना के मसले को लेकर बाकायदा मंडल दिवस के दिन आरजेडी ने तमाम जिला मुख्यालयों पर धरना प्रदर्शन किया था और साफ तौर पे कहा था कि देश में जातीय जनगणना होनी चाहिए। और नीतीश कुमार भी इस मसले पर तेजस्वी यादव के साथ दिखे और पहली बार हुआ जब नीतीश कुमार तमाम विपक्षी पार्टी और सत्ता पक्ष के पूरे प्रतिनिधिमंडल के साथ प्रधानमंत्री मोदी से मिलने पहुंचे थे और बाकायदा नीतीश कुमार ने साफ तौर पे कहा था कि उन्हें पूरा विश्वास है कि प्रधानमंत्री मोदी जातीय जनगणना करवाएंगे। और आपको याद होगा जब राष्ट्रीय परिषद की बैठक हुई थी तब वहां प्रस्ताव भी पास किया गया था कि देश में जातीय जनगणना होनी चाहिए। तो अब नीतीश कुमार धर्म संकट में पड़ गए हैं। आपको याद होगा प्रधानमंत्री का जब जन्मदिन था तब वो बाकायदा पाटलिपुत्रा कॉम्प्लेक्स में अपने हाथों से लेकर प्रधानमंत्री मोदी को बधाइयां भेज रहे थे। लेकिन अब जब बीजेपी की केंद्रीय आलाकमान ने साफ तौर पे कह दिया है कि दो हज़ार इक्कीस की जनगणना जाति आधारित नहीं होगी, अब इसको लेकर एक बार फिर से बिहार की सियासत जो है वो गर्म हो जाएगी, या यूं कहें कि इसमें उबाल होना तय है, क्योंकि अब आरजेडी ये बात उठाएगी कि कहीं ना कहीं जो है बीजेपी या एनडीए वो पिछड़ा अति पिछड़ा विरोधी है। और आप देखेंगे कि वक्त के साथ आज या कल लगातार जो है अब जातीय जनगणना का मसला मसला जो है वो गहराता जाएगा। तो इस तरीके से नीतीश कुमार अब धर्म संकट में पड़ चुके हैं। आरजेडी लगातार इस बात की मांग उठाती रही है। लालू यादव ने यहां तक कह दिया था कि अगर जातीय जनगणना नहीं होती है तो पिछड़ा, अति पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक समाज जनगणना का जो बहिष्कार करेगा, इसमें शामिल नहीं होगा। और साफ तौर पे कहा था कि जब पेड़ पौधों और पशु पक्षियों की गिनती हो सकती है तो फिर जातीय जनगणना क्यों नहीं हो सकती है। आपको बता दें कि बिहार की तमाम सियासी पार्टियां वो इस पक्ष में तो है ही, बीजेपी भी इस पक्ष में है। आपको याद होगा बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री वर्तमान राज्यसभा सांसद सुशील मोदी ने क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि जातीय जनगणना होगी और केंद्रीय सरकार इसके बारे में सोच रही है। बीजेपी के कई मंत्री, आपको याद होगा राम सूरत राय ने कहा था कि जातीय जनगणना होनी चाहिए। विधान पार्षद है बीजेपी के संजय पासवान, उन्हें वो भी जातीय जनगणना के पक्ष में दिखे। तो बीजेपी के अंदर ही कंट्राडिक्शन है, विरोधाभास है। तो अब जो है कहीं ना कहीं इसको लेकर राजनीति गरमाना आता है और साफ तौर पे बीजेपी के बारे में सवाल ये उठ रहा है कि आखिर बीजेपी जातीय जनगणना करवाना क्यों नहीं चाहती है। इसके पीछे का तर्क आपको समझा देते हैं। एक आंकड़ा के अनुसार मान लीजिए कि इस वक्त जो है बिहार में ओबीसी की जनसंख्या 50% है। अगर आने वाले वक्त में ये 40% अब जनसंख्या हो जाता है कुल जनसंख्या का, तब ये जो क्षेत्रीय पार्टियां वो ये कह सकती है कि केंद्र सरकार ने बाकायदा आंकड़ों के साथ हेराफेरी की है, घोटाला किया है। और अगर जनसंख्या 10% बढ़कर 60% हो जाता है तब फिर ये आरक्षण के दायरे को बढ़ाने की बात करेंगे, यानी पूरा जो गेंद है, पूरा जो खेल है वो क्षेत्रीय पार्टियों के कब्जे में चला जाएगा। जबकि हालिया वर्षों में बीजेपी ने कहीं ना कहीं पिछड़ों अति पिछड़ों के वोट बैंक पर कब्जा जमाया है और साफ तौर पे जो ओबीसी एससी एसटी के अंदर जो प्रभुत्व प्रभुत्व वाली पार्टियां हैं उनको छोड़कर तमाम लोगों को अपने पक्ष में लिया है। हाल ही में बीजेपी ने साफ तौर पे कहा था कि मेडिकल में हमने 27% का आरक्षण दिया। जुलाई में जब मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ तब साफ तौर पे संजय जायसवाल ने कहा था कि इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है जब बीजेपी के शासनकाल में सबसे ज्यादा पिछड़ों अति पिछड़ों दलित समाज के नेताओं को मंत्री बनाया गया है। और 2022 का विधानसभा चुनाव आने वाला है। अगर बीजेपी जातीय जनगणना करवाने को लेकर राजी हो जाती है तभी क्षेत्रीय पार्टियां कहेंगी कि शुरुआती दौर में बाकायदा सदन में केंद्रीय गृह राज्य नित्यानंद मंत्री नित्यानंद राय ने कहा था कि जातीय जनगणना नहीं होगी, लेकिन हमारे दबाव की वजह से जातीय जनगणना हुई, तो इसका फायदा उनको मिल सकता है। यदि बीजेपी नहीं करवाती है तो फिर ये कहेगी कि बीजेपी जो है वो पिछड़ा अति पिछड़ा विरोधी है। तो कहीं ना कहीं बीजेपी की परेशानी बढ़ सकती है क्योंकि वो हिंदुत्व के नाम पे लगातार जो जातियां हैं उसको गोलबंद करने का प्रयास कर रही है। लेकिन क्षेत्रीय पार्टियां जो हैं वो लगातार अब जातीय जनगणना के मसले को उठाएगी और आप देखिएगा कि आने वाले वक्त में आज से ही इस मसले पर जो है अब जो तमाम पार्टियां हैं वो इस मसले को लेकर मुद्दा उठाएंगी और बीजेपी की परेशानी बढ़ सकती है क्योंकि बीजेपी ने ही 2019 और 2020 में विधानसभा और विधानमंडल से बाकायदा प्रस्ताव पास किया था कि जातीय जनगणना होनी चाहिए और सबसे सबसे ज्यादा धर्म संकट में नीतीश कुमार होंगे, जिन्होंने साफ तौर पे कहा था कि उन्हें पूरा यकीन है कि बीजेपी जो है वो जातीय जनगणना करवाएगी, क्योंकि अगर अब नीतीश कुमार इस पर चुप बैठते हैं तो उनका जो पिछड़ा से पिछड़ा वोट बैंक है वो पीछे खिसक सकता है और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के साथ कोई मजबूरी नहीं है, वो विपक्ष में है, खुलकर इसको लेकर राजनीति करेंगे और नीतीश कुमार पर सवाल उठाएंगे कि आखिर नीतीश कुमार इतने कमजोर कैसे हो गए हैं, आखिर वो सवाल क्यों नहीं उठा रहे हैं।
तो अब जो है इसको लेकर राजनीति गहराएगा। अब क्या कुछ इस पे बयान आता है, स्वाभाविक तौर पे जो है बहुत आक्रामक तरीके से बयानबाजियां होंगी। उन तमाम खबरों से आपको लगातार अपडेट करते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।